देखो भाई, कभी भी आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन के लिए इस तरह का गूगल आपको नोटिफिकेशन भेजता है तो यार समझ लेना आपके ईमेल आईडी में कोई लॉगिन करने का ट्राई कर रहा है, चाहे तो आप खुद कर रहे हो या आपका दोस्त या फिर कोई हैकर जो है वो आपके अकाउंट में लॉगिन करना चाहता है। तो ऐसे में आपको सतर्क रहना है। अगर आप कर रहे हो तो आप अपना ओटीपी जो है वो किसी को शेयर ना करना, आप डायरेक्ट ओटीपी को डाल करके आप इसमें लॉगिन करोगे तो आपका लॉगिन हो जाएगा। लेकिन अगर आप नहीं कर रहे हो और आपको गूगल नोटिफिकेशन भेज रहा है कि आप टू स्टेप वेरिफिकेशन बाईपास करो, अपने फ़ोन के ऊपर येस के ऊपर क्लिक करो, तब भाई आप समझ लो आपका अकाउंट हैक हो जाएगा। अगर आप यस के ऊपर क्लिक करते हो तब मत करना ऐसा कुछ भी। अगर आप कर रहे हो तब तो कोई बात ही नहीं, लेकिन अगर आप नहीं कर रहे हो ऐसा नोटिफिकेशन आता है तो आप डायरेक्ट इसे जो है वो आप रिपोर्ट मार दें और गूगल को बता दें ईमेल पे जा करके कि मेरे अकाउंट में कोई इनवैलिड लॉगिन करने का ट्राई कर रहा है। ऐसे में आपका इनवैलिड लॉगिन जो है वो ब्लॉक हो जाएगा और आपका अकाउंट सिक्योर रहेगा। ये वीडियो मुझे बनाने का एक ही मकसद है, बहुत सारे लोग का YouTube channel email ID hack हो जा रहे हैं, बहुत सारे लोग का गूगल अकाउंट हैक हो जा रहे हैं, तो मैंने सोचा कि अपने सब्सक्राइबर को ये टिप्स बताया जाए ताकि वो आगे से सतर्क रहे। अगर आपके पास भी ऐसा कुछ नोटिफिकेशन वगैरह आता है और आप इसे नहीं कर रहे हो तो डायरेक्ट ब्लॉक मार करके गूगल को बता दो ताकि आप इससे सिक्योर रहो। फिलहाल दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।